मैं doctor Supriya Puranik, test tube baby consultant and practising obstetric and gynaecology more than 20 years. आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं, जब कपल का ब्लड ग्रुप सेम रहता है तो बेबी कंसीव करने में या बेबी में क्या परेशानी होती है। बचपन में हम सुनते आए हैं कि पति पत्नी का ब्लड ग्रुप एक जैसा नहीं होना चाहिए, इसीलिए शादी के वक्त भी हम दोनों का ब्लड ग्रुप देखते हैं और सेम ब्लड ग्रुप होता है तो हम डॉक्टर के पास जाके पूछते हैं क्या हम शादी कर सकते हैं, क्योंकि बचपन से ऐसे कहा गया है कि पति पत्नी का ब्लड ग्रुप सेम रहने से कंसीव करने में दिक्कत आती है, बेबी में एबनॉर्मलिटी हो सकती है या बार बार गर्भपात होने के चांसेस रहते हैं। तो आज इस बात में कितनी सच्चाई है ये जानने की हम कोशिश करेंगे। ब्लड ग्रुप के दो component रहते हैं, एक रहता है A, B, AB and O। ये चार टाइप में ब्लड ग्रुप डिवाइड हो जाता है। सो ब्लड ग्रुप का दूसरा जो component रहता है उसको हम बोलते हैं rh factor. जिन लोगों में rh antigen रहता है वो RH positive रहते हैं और जिनमें rh antigen नहीं रहता वो RH negative रहते हैं। यानी कि प्रत्येक ब्लड ग्रुप A positive या A negative, B positive या B negative, AB positive और AB negative, O positive या O negative, ऐसे कहा जाता है। अभी मैं आपको दोनों ब्लड ग्रुप जब सेम रहते हैं उस बारे की सच्चाई बताने वाली हूँ। जब दोनों के ब्लड ग्रुप सेम रहते हैं तो मैं इनफैक्ट उन लोगों को कॉन्ग्रेचुलेट करती हूँ। ये क्यों करती हूँ ये मैं बताती हूँ। जब ब्लड ग्रुप डिफरेंट रहते हैं, यानी कि जब होने वाली मम्मी ओ पॉजिटिव रहती है और होने वाले डैडी ए, बी और AB इन ब्लड ग्रुप के रहते हैं तो बेबी में ABO incompatibility रहने के चांसेस होते हैं। ये सब में नहीं होता, लेकिन कई बेबीज में होने के चांसेस होते हैं जिनमें बेबी को जन्म के बाद पीलिता यानी कि जॉन्डिस हो जाता है और उसकी मात्रा थोड़ी ज्यादा रहती है। दूसरी महत्वपूर्ण बात, जब होने वाली मम्मी RH negative रहती है और होने वाले डैडी RH positive रहती है तो बेबी को RH incompatibility होने के चांसेस होते हैं। यानी कि प्रेगनेंसी में RH negative mommies को हमें एंटीडी का इंजेक्शन देना पड़ता है। डिलीवरी के बाद बेबी का ब्लड ग्रुप की जांच होती है और बेबी का ब्लड ग्रुप जब पॉजिटिव होता है तो भी माँ को वापस एंटी-डी का इंजेक्शन दिया जाता है। RH incompatibility पहले प्रेगनेंसी में नहीं दिखाई देती, लेकिन वो सक्सेसिव प्रेगनेंसीज में RH incompatibility दिखाई देती है, जिसमें प्रॉब्लम यही रहता है कि बेबी को सीवियर जॉन्डिस होता है जन्म के बाद और बेबी को फोटोथेरेपी दिलवानी पड़ती है और कभी-कभी बेबी का एक्सचेंज ट्रांसफ्यूजन करवाना पड़ता है, यानी कि खून बदलना पड़ता है। जब होने वाली मॉमी RH negative रहती है और उसका अबॉर्शन हो जाता है तो भी एंटी-डी का इंजेक्शन लेना जरूरी होता है। इसका मतलब जिनके ब्लड ग्रुप सेम होते हैं उनके बेबीज में ना ABO incompatibility होती ना RH की इनकम्पैटिबिलिटी होती, यानी कि उनके बेबी सेफ रहते हैं। इसका मतलब है जब पति पत्नी का ब्लड ग्रुप सेम होता है तो आपको बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। और हमारे मन में जो प्रश्न है कि जब ब्लड ग्रुप सेम रहता है तो हम कंसीव नहीं कर सकते, ये भी सरासर गलतफहमी है। कंसीव होना, प्रेग्नेंट होना, ये ब्लड ग्रुप पे निर्भर नहीं करता। और शादी के वक्त हम जरूर ब्लड ग्रुप चेक करते हैं, लेकिन उसके साथ मैं आपको बताऊंगी कि आपको HB electrophoresis करना है, जिसमें आपको पता चलेगा कि हमारे बेबी में कुछ हीमोग्लोबिन की अबनॉर्मलिटी होने के चांसेस है क्या। तो उससे हमें पता चलेगा कि हमारे बेबी को थैलेसीमिया होने की रिस्क है क्या। और हो सके तो आप नज़दीकी रिश्तेदारी में शादी करने से बचिए, और आपको करना ही है तो आप दोनों का जेनेटिक स्टडी करवाइए। और इसकी वजह से आपको बार-बार गर्भपात होना या बेबी में अबनॉर्मलिटी होने से आप बच सकते हैं। तो आज इस वीडियो में हमने जान लिया, जब पति पत्नी दोनों का ब्लड ग्रुप सेम रहता है तो बेबी में अबनॉर्मलिटी होने के चांसेस होते हैं क्या। इसके बारे में आपके कोई प्रश्न रहेगा तो हमें जरूर लिखिए, और हमारे ये gynaec, pregnancy, infertility related video जरूर देखते रहिए। धन्यवाद।